Sunil Sajan, अराजकता फैलाई जा रही है kisan andolan के नाम पर, और यूपी में पिछली बार जो असर दिख रहा था इस बार वो दिख ही नहीं रहा है। मान लीजिए कि सिर्फ Punjab का आंदोलन है।
देखिए मानक जी, मुझे लगता है कि किसानों के आंदोलन को आप राज्यवार मत बांटिए। जहां जिस राज्य के किसान आ रहे हैं वो भी उसमें शामिल हैं, जहां से नहीं आ पा रहे हैं वो भी शामिल हैं। कम से कम इस देश में किसानों को एक नजरिए से देखा जाए। हालांकि आज भाजपा का कोई नहीं है, आपने भी कहा, लेकिन हर्षवर्धन जी हों और वाजपेयी जी हों तो फिर भाजपा की कोई जरूरत रह नहीं जाती।
नहीं नहीं, उसमें मोहम्मद इस्लाम का नाम भी जोड़ लीजिए, वो भी nda में है।
मैं आपके कार्यक्रम में एक बात कह सकता हूं,
उनको अटैक करने से, हमला करने से बच क्यों रहे हैं आप?
और ठीक है, नहीं नहीं, मैं मानक जी ये कह रहा हूं कि इस देश में एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया में एक नई परंपरा चल रही है। दल तोड़े जा रहे हैं, नेता तोड़े जा रहे हैं। तो मैं आपके कार्यक्रम में कह सकता हूं कि दल टूट सकते हैं लेकिन किसानों का हौसला नहीं टूट सकता है। नेता बिक सकते हैं लेकिन देश की जनता का स्वाभिमान नहीं बिक सकता है। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एक तरफ किसान लड़ रहा है, बेरोजगार नौजवान भी उत्तर प्रदेश में लगातार लाठी खा रहे हैं, डंडे खा रहे हैं, धरने पर बैठे हैं। दूसरी तरफ देश की सरकार, bjp सरकार भारत रत्न चौधरी साहब को भी दिया है, उसके लिए हम लोग धन्यवाद देते हैं। आपने स्वामीनाथन जी को भारत रत्न दिया। मैं यह जिक्र इसलिए कह रहा हूं मानक जी कि bjp जैसे दो तरीके की पूजा होती है ना, एक उच्चारण की होती है, एक आचरण की होती है। तो bjp वाले उच्चारण की तो पूजा करते हैं, आचरण की पूजा नहीं करते। न भगवान राम के आचरण की पूजा कर रहे हैं, न चौधरी साहब के आचरण की पूजा कर रहे हैं, न स्वामीनाथन जी के बताए रास्ते पर चल रहे हैं। तो ये आप कर क्या रहे हैं? आप, आप, आप एक तरफ कह रहे हैं हम किसान के बेटे हैं। अभी मैं हर्षवर्धन जी को सुन रहा था कि एक पीढ़ी दो पीढ़ी, अरे
आप जयंत चौधरी का बयान भूल गए संसद में? आप जयंत चौधरी का बयान संसद का भूल गए Sunil Sajan? उन्होंने कहा प्रधानमंत्री मोदी की कार्यशैली में मुझे चौधरी चरण सिंह की झलक दिखाई देती है। बैठे हैं मोहम्मद इस्लाम, कह रहे हैं सुलटा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक बात है, नहीं ठीक है भाई। दे, देखिए मानक जी, हम कह रहे हैं जिसने लाठी चलवाई हो, जिस नेता की नीतियों से 700 से ज्यादा किसान शहीद हो गए हैं, उनमें दिख रहे हैं चौधरी साहब, जो अपने मित्रों को देश की जमीनें देना चाहते हैं किसानों की छीन करके, उनमें चौधरी साहब दिख रहे हैं। जो सुबह शाम लगातार झूठे वादे करते हैं, अपनी बातों से पलट जाते हैं, केवल भ्रष्टाचारियों का साथ दे रहे हैं, बलात्कारियों का साथ दे रहे हैं, देश का पैसा लूट के ले जाने वालों के मददगार बने बैठे हैं, उस, उसमें दिखता है चौधरी साहब का चेहरा, तो ये उनका दुर्भाग्य है, लेकिन ये देश के किसानों का दुर्भाग्य नहीं हो सकता है। और आंदोलन, आपने कहा ना कि भारतीय जनता पार्टी कह रही कि आंदोलन में विपक्षी पार्टी पीछे से है, पीछे से नहीं है, हम किसानों के साथ खड़े हैं, उनके साथ हैं, पीछे नहीं हैं, हर जगह उनके साथ है। हाँ, लेकिन आपके कार्यक्रम में यह जरूर मैं कह सकता हूं कि किसान आंदोलन करें, लेकिन अपनी सीमा में रह करके कोई मर्यादा न टूटे। हर्षवर्धन जी की उस बात से मैं सहमत हूं कि किसान एक तरफ आंदोलन कर रहा है और एक तरफ जो फोर्स है, पुलिस है, वो भी किसान के बेटे हैं। तो दोनों किसान के बेटे और किसान ये जरूर महसूस कर लें कि जो सरकार है वो अंग्रेजों जैसी है। अंग्रेजी हुकूमत में क्या था, गोली चलाने वाला भी भारतीय था, गोली खाने वाला भी भारतीय था।
एक सेकंड सुनील, अब रुक जाइए, अब रुक जाइए, एक सेकंड, एक सेकंड, अब रुक जाइए। आपने मेरा पहला सवाल बड़ी चतुराई से टाल दिया, आपने मेरा पहला सवाल बड़ी चतुराई से टाल दिया।
यहां भी अपनी मांग को मांगने वाला भी आ, किसान है और उधर से आंसू गैस चलाने वाला भी किसान का बेटा है।
अरे मान लीजिए Sunil Sajan, मान लीजिए यूपी में नहीं है असर, वेस्टर्न यूपी में नहीं है असर, मान लीजिए Punjab में है बस, बाकी जगह नहीं है, वरना कहां है rakesh tikait बताइए, कहां है नरेश टिकैत, कहां है वेस्टर्न यूपी के किसान संगठन?
नहीं नहीं, मैंने कोई सवाल नहीं छोड़ा। अच्छा मानक जी, मानक जी, आपको असर, आपको असर एक ही दिन में दिख जाएगा, सारे आएंगे। मुझे लगता है कि जो किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं, जो भी नेता, वो देर सबेर इस सरकार के खिलाफ आएंगे और जरूर आएंगे और इस सरकार को उखाड़ फेंकने में हम लोगों की मदद करेंगे।
ओके, एमएसपी पर भी एक जवाब दे दीजिए। एमएसपी की गारंटी इतने दशकों से किसी सरकार ने नहीं दी, आप भी रहे केंद्र सरकार में, अब अचानक ये एमएसपी गारंटी की मांग कैसे उठ गई? उसके लिए आंदोलन हो रहा है Sunil Sajan.
देखिए, ये देखिए, समाजवादी पार्टी के लिए ये कोई नई मांग नहीं है। डॉक्टर लोहिया ने अपने जमाने में कहा था, इस देश की तरक्की तब तक नहीं हो सकती जब तक दाम बांधो नीति लागू ना हो, जब तक किसान की आय, किसान कितने में पैदा करता है और कितने में बेचता है।
अरे आपने क्यों नहीं दिया, वही तो पूछ रहा हूं। केंद्र सरकार तो आपकी भी रही ना, आपने क्यों नहीं दी?
नहीं, हमारी कहां रही है, हम तो मददगार रहे, हम तो congress के मददगार रहे और congress हमको सीबीआई देती रही, तो शामिल रहे।
अरे भाई केंद्र सरकार में शामिल रहे या नहीं रहे बताइए।
ओहो, हम कह रहे हैं ना, अगर congress ने फैसला कर लिया होता तो आज congress के नेता rahul gandhi जी को गारंटी नहीं देनी पड़ती। लेकिन हम उनको धन्यवाद देंगे, हम उनको बधाई देंगे कि राजनीति में अगर कोई चीज छूट जाए, ना हो पाए और उसको संकल्पित रूप में लेकर के यह संकल्प ले लिया जाए कि हमारी इंडिया गठबंधन की सरकार बनते ही हम देश में एमएसपी लागू कर देंगे, तो अपने आप में बड़ी बात है। देखिए, rahul gandhi जी कोई मोदी जी की तरह झूठ तो बोलेंगे नहीं कि पंद्रह लाख रुपए दे देंगे, आय दो गुनी कर देंगे, प्लेन ले आएंगे, स्मार्ट सिटी बना देंगे।
सुनील एक सवाल और, एक सवाल और सुनील, बहुत सारे विश्लेषक और सत्तारूढ़ गठबंधन में जो घटक दल है उनकी पार्टियों के नेता कह रहे हैं ये डेस्परेट डेस्परेट, हताशा, निराशा, इस सबसे भरा हुआ यह आखिरी बार है विपक्ष का कि अब किसानों को आगे कर दो चुनाव से ठीक पहले, क्योंकि हार रहे हैं, अब और कुछ बचा नहीं।
जी देखिए दे, देखिए मानक जी मानक जी मानक जी, आपका सवाल बहुत अच्छा है। विपक्ष के कई घटक टूट करके उधर चले गए हैं, उसमें हम स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन मैं मैंने जहां से बात शुरू की थी, अगर कोई नेता बिक जाए, कोई दल टूट जाए, इसका मतलब क्या पूरे देश की सम्मानित जनता बिक जाएगी? देश के गरीब का, किसान का, पिछड़े का, दलित का, मुसलमान का, व्यापारी का, महिलाओं का हौसला टूट जाएगा किसी दल टूटने से?
बिक जाए। कौन बिका है? जयंत चौधरी बिक गए क्या?
हमको याद है 1975 और 77 देख लीजिए।
जयंत चौधरी बिके हैं? जयंत चौधरी बिके हैं?
नहीं नहीं, मैं किसी के बारे में नहीं कह रहा हूं, मैं किसी के, आप जयंत चौधरी की बात कर रहे हैं, मैं तो पूरे देश में जो टूट रहे हैं।
हाँ,
आपने क्यों नहीं पूछा नीतीश जी क्या क्या हो गया नीतीश जी को? आपने महाराष्ट्र में क्यों नहीं पूछा? आप जयंत चौधरी के बारे में क्यों पूछ रहे हैं?
मैं क्यों नहीं पूछूं जयंत चौधरी के बारे में?
क्योंकि वो हमारे साथ खड़े थे, क्योंकि हम और जयंत चौधरी जी, चौधरी चरण सिंह की, चौधरी,
जयंत चौधरी पर बोलने से बचते क्यों हैं आप? आपको छोड़कर वो nda में चले गए अभी कुछ दिन पहले। वो कह रहे हैं दिल जीत लिया मोदी जी ने, चौधरी चरण सिंह की झलक दिखती है मोदी जी में उनको, इस पर क्यों नहीं बोलते आप?
ठीक बात। देखिए, जय जयंत चौधरी जी का दिल उन्होंने जीता, दल मोदी जी ने जीत लिया, दिल भी जीता, दल भी जीता। लेकिन जो चौधरी साहब का सपना था, जो नीतियां थी, जो आंदोलन था, वो समाजवादी पार्टी के पास है। हम उस आंदोलन को, उस विरासत को, उस सपने को आगे बढ़ा रहे हैं, लड़ रहे हैं, घुटने नहीं टेक रहे हैं और हराएंगे।
बहुत बढ़िया, मोहम्मद इस्लाम जवाब दीजिए। बहुत बढ़िया।